Evening friends, my name is Raj and you are watching your favourite channel Raj Technical Analysis. आज का डेट है 25 सितंबर 2021। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं वो है rain industry. तो क्या अभी इसे बाई करना चाहिए या नहीं, dhani services जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्यों ज़रूरी है, और crisil क्या करना चाहिए, इसके लिए वीडियो ज़रूर पूरा देखिए। पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलेगी जो आपको share analysis करने में काफ़ी मदद करेगा। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पर बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूं। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहां पे हर Friday, Saturday, Sundays monthly preview बनाता हूं, यानी कि पिछले महीने मैंने जो भी शेयर के ऊपर वीडियो बनाए हैं उसके इस महीने आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस से अपडेट कराता हूँ। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, रेगुलर व्यूअर है, अगर वो इन शेयर्स पर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इसके हिसाब से वो अपना Technical Analysis कर सकते हैं। साथ में आप मेरी प्ले में भी देख सकते हैं, यहाँ पर भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करते हैं आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए जहाँ पे मैंने पिछले महीने इन्हीं तीनों शेयर्स का मंथली प्रीव्यू बनाया हुआ था। बात करें rain industries की, rain industry company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। rain industries का मैंने वीडियो बनाया था 19 अगस्त 2021 को, तब इसकी क्लोजिंग थी 214.50 पैसे। सपोर्ट वन दिया था आपको 175 का, सपोर्ट टू 200 का, सपोर्ट थ्री 225, रेजिस्टेंस वन भी दिया था 225 का और रेजिस्टेंस टू दिया था 250, रेजिस्टेंस थ्री मैंने ब्लैंक छोड़ा था। हाईएस्ट बाद में बोलूंगा, उससे पहले rain industry आज के डेट पे अगर आप देखेंगे 24 सितंबर 2021 को इसकी जो क्लोजिंग है 226.40 है। सपोर्ट वन सेम दे रहा हूँ 175, सपोर्ट टू टू two hundred, support three two hundred twenty five, resistance one two fifty, resistance two two seventy five और रेजिस्टेंस थ्री मैं अगेन ब्लैंक छोड़ रहा हूँ। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 249.90 है जो मैंने आपको लास्ट मंथ में रेजिस्टेंस लेवल दिया था। और लोएस्ट अगर आप इसका देखेंगे ये है 191.60 जो कि ऑलमोस्ट सपोर्ट टू के नीचे आया था। और अभी अगर आप देखेंगे टू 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 सिक्स पे जो है वो ऑलमोस्ट सपोर्ट थ्री के लेवल पे है। तो rain industry अगर आप मेरे को फॉलो कर रहे हैं, पहले लास्ट वीडियोस देख रहे हैं तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट में हैं। अब बात करते हैं धानी की। धानी कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। धानी का जब से मैंने वीडियो बनाया है जो भी बंदा वो वीडियो देखा रहेगा और उसके बाद से फॉलो किया रहेगा, आज तक I think चार पांच बार तो उन्होंने सपोर्ट पे बाई करके रेजिस्टेंस पे सेल करके प्रॉफिट कमाया रहेगा। जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ 80% जो शेयर है वो सपोर्ट रेजिस्टेंस के बीच में चलते हैं और जो लोग मेरे को फॉलो कर रहे हैं, रेगुलरली देख रहे हैं, वो ये कॉन्सेप्ट अब समझ चुके होंगे। धानी का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 19 अगस्त 2021 को, तब इसकी क्लोजिंग थी 196.5 सपोर्ट वन दिया था आपको 155 का, सपोर्ट टू 175, सपोर्ट थ्री 200, रेजिस्टेंस वन 200, रेजिस्टेंस टू 225 और रेजिस्टेंस थ्री दिया था 250 का। धानी अगर आज के डेट पे देखेंगे 24 सितंबर 2021 को इसकी जो क्लोजिंग है अगेन 179.90 है और सेम सपोर्ट और रेजिस्टेंस दे रहा हूँ आपको। 155 का पहला सपोर्ट, 175 सेकंड सपोर्ट, 200 थर्ड सपोर्ट और फिर से ये रेजिस्टेंस अगर लिया तो 200 पे पहला लेगा, 225 पे दूसरा और 250 पे तीसरा। हाईएस्ट अगर आप इसका इस महीने का देखेंगे वो 211 था, बट इसका इस महीने का लोएस्ट है 176.40 जो कि ऑलमोस्ट सपोर्ट टू के पास है। तो अगर आप लोग रेगुलरली मेरे वीडियोस देख रहे हैं धानी के तो डेफिनेटली आपने लास्ट टाइम भी 180 पे 175 पे बाई किया रहेगा। 200 आने पर ठीक है आप वेट कर सकते थे 211 तक, बट 200 से नीचे आते ही आपको सेल करना था और आज आपके पास फिर से अपॉर्चुनिटी थी कि आप इसे बाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं crisil की। crisil कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पर ज़रूर देखिए। crisil का I think मैंने आप लोगों को जब बाइंग दिया था 1600 1700 पे मैंने सजेस्ट किया था कि आप इसे तब बाई कर सकते हैं और उसके बाद से वो उस लेवल पे आज तक नहीं गया। यानी कि जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर है, अगर वो वीडियोस देखे रहेंगे, लाइव शोज़ में आए रहेंगे और वो सुनकर अगर उन्होंने शेयर उठाया रहेगा तो वो डेफिनेटली ऑलमोस्ट 800-900 रुपीज़ या you can say 1000 rupees पर शेयर के प्रॉफिट में है। crisil कंपनी का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 19 अगस्त 2021 को, तब इसकी क्लोजिंग थी 2689.55। सपोर्ट वन दिया था आपको 2200, सपोर्ट टू 2450, सपोर्ट थ्री 2600, रेजिस्टेंस वन 2700, रेजिस्टेंस टू 2900 और रेजिस्टेंस थ्री है 3000। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं वो है 2968.25 जो कि ऑलमोस्ट रेजिस्टेंस थ्री के पास है। अब बात करते हैं आज के डेट पे, यानी कि 24 सितंबर 2021 का इसकी जो क्लोजिंग हुई उसका है 2862। इन तीनों में एक्चुअली 25 डेट आना चाहिए था, ये मैंने कल के क्लोजिंग के हिसाब से डाल दिया है। सपोर्ट वन अगर आप इसका देखेंगे ये है 2450, सपोर्ट टू 2650, सपोर्ट थ्री 2850, रेजिस्टेंस वन 2850, बहुत क्रूशियल लेवल पे है। रेजिस्टेंस टू 3000 एंड रेजिस्टेंस थ्री 3200। हाईएस्ट जैसे मैंने बताया 2968.25 और इसका इस महीने का लोएस्ट है 2500, जो अगर आपने पिछला महीना देखकर भी 2600 के नीचे लिया रहता तब भी आप आज प्रॉफिट में रहते। इसके लिए मैं आपको बोलता हूँ आप सारे Technical Analysis स्टडी कीजिए, बट सपोर्ट और रेजिस्टेंस सबसे कोर चीज़ है। अगर आप इससे पकड़ने में कामयाब हुए तो डेफिनेटली आपका जो नंबर ऑफ ट्रेड्स में बेनिफिट है वो आपको 100% होगा। लॉस में आने का चांसेस बहुत कम है, क्योंकि अगर आप सपोर्ट लेवल पे बाइस कर, बाइंग कर रहे हैं तो डेफिनेटली वो रेजिस्टेंस तक जाएगा और रेजिस्टेंस पे अगर आप रेजिस्टेंस से नीचे आ रहा है, आपने अगर उसे सेल किया तो सपोर्ट पे आने तक आपको वेट करना है और अगर वो सपोर्ट से और नीचे आ रहा है तो आपके लिए और अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पे फॉरवर्ड कीजिए, ताकि जो लोग भी share मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके। Thank you so much, have a nice day.